वेल तो hey guys, welcome to the my channel Manish Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है एक और क्यूएनए वीडियो में, क्योंकि एक और गुरुवार आ चुका है। सो, आपके क्वेश्चंस मैं यहाँ पे पिक करने वाला हूँ और बहुत सारे क्वेश्चन मैंने आज के इस क्यूएनए वीडियो में पिक किया है। तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो और ऐसे वीकली क्यूएनए मिलते रहते हैं। सो ऑफकोर्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं एंड शुरुआत करते हैं, किक ऑफ करते हैं फर्स्ट क्यूएनए से। एंड ये हमें देखने को मिल रहा है रेसलिंग फैन की तरफ से। सो रेसलिंग फैंस का कमेंट करके कहना है कि फर्स्ट कोडी रोड्स रिटर्न कब करेंगे। तो कोडी रोड्स का रिटर्न तो रॉयल रंबल तक हमें देखने को मिलेगा या फिर हमें रॉयल रंबल के अंदर एक SURPRISE एंट्री देखने को मिल सकती है। एंड सेकंड इनका पूछना है कि will Brock Lesnar become the undisputed universal champion at SummerSlam by dethroning Roman Reigns in last man standing match. तो ऑफकोर्स यहाँ पे चांसेस काफी बढ़िया हैं कि जो हमें the beast incarnate Brock Lesnar है वो हमें न्यू अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियन बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। और उतना ही खतरा सबसे ज़्यादा है जो कि हमें यहाँ पे कैश इन भी इसी मैच के अंदर देखने को मिल सकता है, तो ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन मुझे लगता है कि भाई Brock Lesnar का जीतना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है इस साल के समर स्लैम में। एंड थर्ड इनका पूछना है कि will Brood Edge versus Demon Finn Balor can happen at SummerSlam 2022। Yes, इसके ऑफकोर्स चांसेस काफ़ी बढ़िया है और ये मैच हमें देखने को मिलेगा। और फिन बैलर वर्सेस एज देखना इंटरेस्टिंग रहेगा, चाहे वो हमें नॉर्मल देखने को मिले या फिर हमें Brood Edge versus Demon Finn देखने को मिल गया तो भाई ये तो नेक्स्ट लेवल का होगा। सो देखना ये भी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ओके, सो चलते वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है शाह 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 का। भाई ये तो कुछ ज़्यादा ही खतरनाक नाम हो गया। तो इनका पूछना है कि first who will win MITB ladder match, ladder match, okay ladder match. तो लैडर मैच हमें यहाँ पे जीतते हुए दिखाई दे सकते हैं सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस और इसके बाद रिडल। मैं इन दोनों बंदे के ऊपर चांस लेना चाहता हूं। But Roman Reigns and Seth Rollins के लिए जो कि हमें जो मैच देखने को मिलेगा समर स्लैम में, वहां पर जो कि सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस को काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्ट किया जा रहा है कि वो हमें Money in the Bank जीतेंगे और वो कैश इन करेंगे, तो ऑफकोर्स हमें सेथ रॉलिंस को ज़्यादा कह सकते हैं कि वो हमें जीतते हुए दिखाई देंगे। सेकेंड इनका पूछना है कि Cody Rhodes return after MITB, तो ये हमें बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलने वाला है क्योंकि कोडी रोड्स इतने जल्दी रिटर्न नहीं करने वाले। वो हो सकता है कि पाँच या छः महीने लगे या फिर हमें हो सकता है कि सर्वाइवर सीरीज या फिर रॉयल रंबल तक देखने को मिले, लेकिन इतने जल्दी चांसेस काफ़ी कम होने वाले हैं। थर्ड इनका पूछना है कि next who will win WWE universal champion and WWE championship. तो ऑफकोर्स यहाँ पे मुझे लगता है कि अगर हमें कैश इन देखने को मिला तो यहाँ पे दोनों टाइटल चेंज नहीं होंगी, यहाँ पे एक ही टाइटल चेंज होते हुए दिखाई दे सकती है। मे बी वो हमें डब्ल्यू चैंपियनशिप देखने को मिले या फिर हमें ऐसा देखने को मिल सकता है कि Brock Lesnar मे भी हमें दोनों चैंपियनशिप को लेते हुए दिखाई दे सकते हैं समर स्लैम में। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। ओके, सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है। सो ये है जो कि रूफी भाई शॉर्ट्स का। तो इनका पूछना है कि hashtag love you bro from Pakistan. Question तो बहुत ही है, लेकिन फर्स्ट क्वेश्चन ये है, रोहित रसल चैटर हर थंबनेल में रोमन को घुसाकर जो कि जिसकी वजह से हम उन्हें नहीं देखना छोड़ दिया है। तो ऑफकोर्स भाई कोई बात नहीं। सो क्वेश्चन इनका फर्स्ट पूछना है कि मोस्ट चांसेस किसके हैं MITB विनर के, तो JOHN CENA और रॉलिंस। तो सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस के चांसेस अच्छे खासे हैं, अगर JOHN CENA आते तो उनके भी काफ़ी बढ़िया चांसेस हो जाएंगे, लेकिन सेथ रॉलिंस काफ़ी ज़्यादा चांसेस में हैं और वो हमें जीतते हुए दिखाई दे सकते हैं। क्वेश्चन टू है कि क्या आप बैकी लिंच के कैरेक्टर से सेटिस्फाई हैं? मी नो। अगर मेरा ओपिनियन पूछोगे तो मुझे लगता है कि यस, मतलब मुझे थोड़ा बहुत सेटिस्फाई कैरेक्टर लगता है। वैसे हील कैरेक्टर तो ऑफकोर्स बहुत लोगों को पसंद नहीं आएगा, लेकिन हील कैरेक्टर का तो मतलब ही यही होता है। तो ऐसे में अगर आप हील कैरेक्टर को पसंद करोगे तो उस कैरेक्टर वर्क का फ़ायदा ही नहीं, तो, तो वो फेस कैरेक्टर बनेगा। तो इसकी वजह से अगर हील कैरेक्टर को अगर आप हेट करते हो तो वो सक्सेसफुल हो जाती है वहाँ पे कैरेक्टर। तो ऑफकोर्स यहाँ पे बैकी लिंच के इस कैरेक्टर से मैं काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ, उतना भी नहीं लेकिन अच्छा कैरेक्टर है। थर्ड इनका पूछना है कि क्या अब ब्रॉक को रेगुलर नहीं होना चाहिए? वैसे Brock Lesnar देखो यार रहेंगे तो वो पार्ट टाइमर ही, इतना जल्दी जो कि हमें एकदम फुल टाइमर बनते हुए तो दिखाई नहीं देंगे, वो हमें पार्ट टाइमर ही देखने को मिलेंगे। लेकिन कुछ स्मैकडाउन और कुछ रॉ के लिए हमें ऐसा लग रहा है कि शायद से वो हमें आने वाले समय में, जो कि Brock Lesnar को एडवर्टाइज भी किया गया है, तो हो सकता है कि वो हमें आने वाले समय में थोड़ा बहुत रेगुलर देखने को मिले, तो ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन कॉमेंट की तरफ। तो ये कॉमेंट हमें देखने को मिल रहा है बिलाल कुरैशी का। तो इनका पूछना है कि love your video, thank you भाई। नंबर वन भाई, समर स्लैम 2022 में एजे वर्सेस लैशली हो सकता है क्या? सो एजे वर्सेस लैशली तो ये काफ़ी बढ़िया मैच हो सकता है, क्योंकि दोनों अभी तक आमने सामने आए नहीं है। जहाँ तक मुझे पता है कि दोनों अभी तक आमने सामने आए नहीं है, तो अगर आते हैं तो भाई ये काफ़ी बढ़िया मैच हमें मे भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोनों सुपरस्टार्स काफ़ी अच्छे खासे सुपरस्टार्स हैं और एक हैवी वेट है तो एक काफ़ी बढ़िया सुपरस्टार है, एथलेटिक्स में मतलब काफ़ी बढ़िया सुपरस्टार है। तो हो सकता है कि हमें ये मैच अगर देखने को मिले, बॉबी लैशली अगर हमें ऑस्टिन थियरी के साथ में Money in the Bank में जो फ्यूड है वहीं पर ख़त्म हो जाता है, और फिर ऑस्टिन थियरी जो कि हमें देखने को मिलेंगे JOHN CENA के साथ में या फिर किसी और सुपरस्टार के साथ में, तो चांसेस है कि हमें हो सकता है कि Bobby Lashley versus AJ Styles देखने को मिले। ओके सो नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि भाई कौन से सात रियल्स सुपरस्टार को आप इस WWE में लाना चाहोगे? Uh, सात सुपरस्टार्स को। First Dean Ambrose, second CM Punk और थर्ड यहाँ पे मैं लाना चाहूँगा रूसेफ को, और फोर्थ यहाँ पे मैं लाना चाहूँगा जो कि ऑफकोर्स हमें वहाँ पे जेफ हार्डी देखने को मिलते हैं, तो उनको भी मैं लाना चाहूँगा। एंड इसके बाद फिफ्थ में मैं क्रिश्चियन को लाना चाहूँगा, और इसके बाद एलेस्टर ब्लैक हमें जो मालाकाई ब्लैक के टाइप में देखने को मिल रहा है उन्होंने कैरेक्टर में, तो मैं उनको देखना चाहूँगा WWE के अंदर एक बार फिर से। और एक और सुपरस्टार अगर मुझे किसी को पिक करना होगा तो मैं एमजेएफ को पिक करूँगा। तो ये सुपरस्टार जो कि फॉर्मर WWE सुपरस्टार नहीं है, लेकिन एमजेएफ को भी WWE के अंदर आना चाहिए। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन कॉमेंट की तरफ। तो ये कॉमेंट हमें देखने को मिल रहा है just a guy with sticky hair. Okay भाई, तो इनका पूछना है कि QNA what's your dream match card and rapid fire? Undertaker और रैंडी ऑर्टन, तो ऑफकोर्स यहाँ पे मैं पिक करना चाहूँगा अंडरटेकर को। ब्रॉक और रोमन, तो ऑफकोर्स यहाँ पे मैं रोमन को पिक करूँगा। कर्ट और होगन, तो यहाँ पे मैं पिक करूँगा कर्ट एंगल को। केन और टेकर, तो ऑफकोर्स यहाँ पे मैं टेकर को पिक करूँगा। सिनकारा और रेमिस्टीरियो, रेमिस्टीरियो। ब्रॉक और रोमन में भाई देखो नाराज मत होना, ऑफकोर्स यहाँ पे रोमन, लेकिन Brock Lesnar भी है भाई, बहुत खतरनाक है ब्रॉक। एंड मेरा ड्रीम मैच जो है वो है the Rock versus Roman Reigns, क्योंकि मेरे दोनों फेवरेट सुपरस्टार हैं और नंबर वन फेवरेट तो द रॉक है, तो यहाँ पे Roman Reigns versus the Rock देखने को मिलेगा, वो मेरे लिए सबसे बड़ा ड्रीम मैच है। और ये मैच हमें रेसलमेनिया 39 में देखने को मिलेगा। मुझे सोच के ही भाई काफ़ी ज़्यादा खतरनाक फीलिंग होता है, तो ऑफकोर्स भाई मैं वो मैच को जरूर देखना चाहूँगा कैसे भी करके, और वो मैच हो जाए यार। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है मिस्टर ओसेसा का। तो इनका पूछना है कि ब्रो अगर John Cena wins Money in the Bank as a eighth participant and उसके बाद cash in at SummerSlam after that match and wins as a seventeen time world champion, what you say brother? तो ब्रदर काफ़ी बढ़िया थिंग होगा अगर ऐसा कुछ देखने को मिला, लेकिन हमें सेवन्थ पार्टिसिपेंट ही देखने को मिलेंगे। अगर हमें केविन ओवेंस और जो हमें मैच देखने को मिलने वाला था एजीक्विल का, अगर वो मैच नहीं देखने को मिल गया तो हमें एक पार्टिसिपेंट मिसिंग देखने को मिलेगा और वो हो सकता है कि हमें वहाँ पे JOHN CENA देखने को मिले। तो चांसेस हैं भाई, काफ़ी बढ़िया चांसेस हैं। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन कॉमेंट की तरफ। तो ये कॉमेंट हमें देखने को मिल रहा है स्पॉइलर एफ एफ का। तो इनका पूछना है कि ब्रो अगर Roman versus Rock without title हुआ तो आपके ओपिनियन से कौन जीतेगा? मुझे लगता है कि यहाँ पे Roman Reigns ही जीतेंगे। ब्रो आपके ओपिनियन से रोमन को वो सुपरस्टार हराएगा जो रोमन से ऑलरेडी हार चुका है या कोई न्यू सुपरस्टार? सो मुझे लगता है कि बहुत सारे सुपरस्टार जो कि नए सुपरस्टार हैं वो भी हराने की कैपेबिलिटी रखते हैं, लेकिन WWE हो सकता है कि एक हारे हुए सुपरस्टार से मे भी हो सकता है कि एक बार फिर से मैच करवाए और वो सुपरस्टार हराते हुए दिखाई दे सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे कह सकता हूँ ड्रू मैकेंटायर जो कि सर्वाइवर सीरीज में हारे थे और सेथ रॉलिंस जो कि पहले भी हार चुके हैं, जो कि इनके फेस वाले कैरेक्टर में, तो वो भी हमें यहाँ पे Roman Reigns को हराते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये दोनों सुपरस्टार के ऊपर मैं कह सकता हूँ। और अगर न्यू सुपरस्टार की बात करें तो भाई गंथर को अगर ट्राई करके देखना है तो देख लो यार, मतलब क्या पता हो जाए कुछ ऐसा, या फिर रिडल, रिडल तो हार चुका है यार, मतलब अभी और भी सुपरस्टार हो सकते हैं। तो देखते हैं वैसे WWE क्या करती है। एंड इसके बाद नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि can Sami Zayn join Bloodline? भाई वो तो ब्लड लाइन की पार्ट है, मतलब दी ऊसोस ने कहा था कि वो तो हॉनरेबल ऊस है, तो ऑफकोर्स यहाँ पे वो ब्लड लाइन के पार्ट है, लेकिन एक तरीके से पूरी तरीके से नहीं कह सकते हैं, बट हो सकता है कि मे बी अभी तो हमें लगता नहीं कि भाई ज्वाइन करते हुए दिखाई देंगे ब्लड लाइन को, हो सकता है कि हमें अटैक देखने को मिल सकता है Roman Reigns का इनके ऊपर, तो ये भी देखना रहेगा। ओके सो नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि भाई क्या पॉल हेमन इस बार रोमन को बिट्रे करेंगे और ब्रॉक को ज्वाइन करेंगे? सो देखो यार मुझे लगता है कि हो सकता है कि हमें यहाँ पे बिट्रे करते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि WWE अगर यहाँ पे जहाँ पे हमें एक्सपेक्ट नहीं करते हैं वहीं पे एक्सपेक्ट करवा देती है कि हमें ऐसा कुछ देखने को मिल सकता है और हो भी जाता है, तो ऐसे में चांसेस हो सकते हैं। लेकिन मैं चाहूँगा कि पॉल हेमन और द रॉक यानी कि ये दोनों का आमना सामना देखने को मिले माइक पे। यस, मतलब ये दोनों बंदे जब माइक पे आएंगे ना अलग ही लेवल का बम फटेगा। तो इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि जब तक Roman Reigns और द रॉक की फ्यूड नहीं खत्म होती तब तक हमें जो कि Roman Reigns के साथ में ही पॉल हेमन देखने को मिले। उसके बाद जो देखना है वो अगर होता है तो इंटरेस्टिंग रहेगा, लेकिन मैं चाहूँगा कि पर्सनली द रॉक और पॉल हेमन सामने देखने को मिले, इसकी वजह से पॉल हेमन Roman Reigns के साथ रहें फिलहाल के टाइम पे। और मैं ये देखने के लिए एक्साइटेड हूँ द रॉक और जब पॉल हेमन आमने सामने होंगे, the best in the business, the best in mic, तो वो क्या हाल होता है, तो भाई देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि ब्रो परसेंटेज में बताओ कि रोमन और ब्रॉक में इस बार कौन जीतेगा। मुझे तो भाई 60% चांसेस यहाँ पे ब्रॉक के लग रहे हैं और ऑफकोर्स 40% चांसेस यहाँ पे रोमन के लग रहे हैं। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है मेरे दुश्मन डेका का। तो इनका पूछना है कि फर्स्ट क्या जॉन सीना ऑस्टिन थियरी को मैच में कॉस्ट करेंगे, फ्यूड सेटअप हो समर स्लैम के लिए? तो ऐसे चांसेस हैं भाई, ऐसे चांसेस हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं है, चांसेस इसके काफ़ी अच्छे खासे हैं। सेकंड इनका पूछना है कि क्या एक स्पॉट बाकी है MITB लैडर मैच में, वो कौन हो सकता है, क्या कोई शॉकिंग SURPRISE होगा? यस, इसमें कोई डाउट नहीं। अगर हमें स्मैकडाउन में कुछ नहीं देखने को मिला तो पर्सनली मुझे लग रहा है कि कोई बड़ा SURPRISE हमें देखने को मिलेगा Money in the Bank 2022 के अंदर। मैं एक्साइटेड हूँ उसके लिए, maybe John Cena, who knows. Okay so चलते वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमारे प्रणव ठाकुर भैया का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि फर्स्ट MITB विनर किसे देखना पसंद करोगे? पर्सनली अगर मुझसे पूछोगे तो मैं एजे स्टाइल्स और फिन बैलर को देखना पसंद करूंगा, और सेथ रॉलिंस भी जीतते हैं तो भाई काफ़ी बढ़िया रहेगा। दोनों तो है नहीं वैसे MITB के लैडर मैच में, लेकिन अगर यहाँ पे मतलब फिनोमिनल वन एजे स्टाइल्स और फिन बैलर तो नहीं है, तो सेथ रॉलिंस अगर रिडल में से कोई एक भी जीतता है तो मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा, और सेथ रॉलिंस को तो ऑब्वियसली मैं पसंद करता हूँ। सेकंड इनका पूछना है कि क्या सेवन्थ पार्टिसिपेंट एज हो सकता है लैडर मैच में? Big fan bro, please take my question. Thank you भाई, मैंने आपका क्वेश्चन पिक कर लिया है। सेवन्थ पार्टिसिपेंट भाई ऑफकोर्स एज हो सकते हैं, ऐसा चांसेस हो सकते हैं, लेकिन मे भी मुझे लगता है कि ऐसा कुछ नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि उनकी हमें अलग फ्यूड चलते हुए दिखाई दे सकती है, और मे बी WWE हमें यहाँ पे SURPRISE देते हुए दिखाई दे सकती है JOHN CENA के रूप में। मैं तो भाई वही देखना चाहूँगा। अगर एज भी होंगे तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, लेकिन अगर दोनों में से कोई एक इंटरेस्टिंग थिंग देखने को मिलता है तो भाई देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि हमें कौन सा पार्टिसिपेंट देखने को मिलता है। और अगर एज आते हैं तो भाई एज, Brock Lesnar और Roman Reigns story line perfect बैठेगी। Okay so next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें सिरा प्रोडक्शन का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि रोमन के बाद ब्रॉक नेक्स्ट अपोनेंट कौन हो सकता है? तो ब्रॉक का नेक्स्ट अपोनेंट अगर कोई होना चाहिए Roman Reigns के बाद, तो मुझे लगता है कि बॉबी लैशली होने चाहिए या तो ड्रू मैकिंटायर, ये दोनों सुपरस्टार बढ़िया रहेंगे। Okay so next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें WWE गेम्स का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि क्यूएनए फर्स्ट भाई रोमन ज़्यादा ड्रॉ करता है या ब्रॉक? तो ऑफकोर्स भाई यहाँ पे Brock Lesnar को कह सकते हैं, और Roman Reigns भी भाई, Roman Reigns ऑलवेज ड्रॉ करता है भाई, Roman Reigns बहुत ज़्यादा ड्रॉ करते हैं, ये तो मानना पड़ेगा। और Brock Lesnar का रिटर्न काफ़ी ज़्यादा ड्रॉ करता है, और दोनों ही बहुत बड़े ड्रॉ है भाई, दोनों ही बहुत बड़े ड्रॉ हैं, दोनों कम नहीं है, दोनों ही बहुत बड़े ड्रॉ हैं। ओके सो सेकंड इनका पूछना है कि ब्रो आपकी जीएफ का नाम क्या है? भाई नहीं है यार, है लेकिन एक के करके।
ओके, तो थर्ड इनका पूछना है कि भाई टेन के पर हील टर्न करोगे या हील टर्न फेस टर्न क्या होता है यार, मतलब ये तो एक तरीके से कैरेक्टर अगर रहता है, इसके बाद अगर कोई हमें देखने को मिलता है जो कि WWE के अंदर, तो वो बढ़िया लगता है। यहाँ पर अगर रियल लाइफ में करेंगे तो थोड़ा बहुत क्रिंज टाइप का लगेगा। मैंने ऐसे बहुत सारे क्रिएटर्स को देखा हूँ, लेकिन थोड़ा बहुत क्रिंज लगता है, तो इसके लिए मुझे मुझसे नहीं हो पाएगा। बट यह है कि कुछ SURPRISE कर सकते हैं। प्लीज़ पिक कर लेना, thank you, मुझे पता है तुम पिक कर लोगे। यस ब्रो, मैंने आपको क्वेश्चन पिक कर लिया यार, thank you भाई इतना विश्वास दिखाने के लिए। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें अंश का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि pick one possibility for SummerSlam, Roman wins, Brock wins, MITB wins. मैं MITB pick करने वाला हूँ भाई, मैं MITB pick करने वाला हूँ डायरेक्टली। और my prediction Roman wins and no one cash in. अच्छा तो भाई देखते हैं वैसे क्या होता है। Uh, मुझे लगता है कि हो सकता है कि MITB cash in हो। एंड नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें Wrestling एक्स फ्रेम का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि hashtag Q N A, hi Normy wrestling bro, अपनी स्टडीज़ के बारे में बताओ कुछ और पर्सनली बताना कौन हो सकता है कि seven participant in men MITB ladder match. तो MITB ladder match के लिए सेवन पार्टिसिपेंट मुझे लगता है कि मे बी JOHN CENA हो सकता है यार, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है, मतलब हो सकते हैं। और इसके बाद स्टडीज़ की बात करें तो भाई मेरा ट्वेल्थ कंप्लीट हो चुका है और मैं सेकेंड ईयर में हूँ। Okay so next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें Normie wrestling fan boy club का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि first A W X W forbidden door pay per view हो सकता है क्या? यस डेफिनेटली हो सकता है, जब WWE खरीद लेगी ऑल एलीट Wrestling को तब। ओके सो सेकंड इनका पूछना है कि give your prediction this year MITB winner. तो MITB winner की प्रेडिक्शन तो भाई सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस के ऊपर ही है, और मेरी अच्छी वाली प्रेडिक्शन अगर देखना चाहोगे तो वो प्रेडिक्शन वीडियो में ही मिलेगी। थर्ड इनका पूछना है कि money in the bank men's का लैडर मैच का लास्ट पार्टिसिपेंट कौन हो सकता है, just pick one. I think John Cena. And इनका पूछना है कि just pick one Sheamus and Akira Tozawa, तो Sheamus of course. Okay so चलते वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें वॉल्टर BSM gaming का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि first bro when will Bayley return. तो मुझे लगता है कि अगर बेली का हमें रिटर्न देखने को मिलेगा तो वो हो सकता है कि Money in the Bank में देखने को मिले, और बियांका ब्लेयर का मैच हो सकता है कि समर स्लैम में हमें बियांका ब्लेयर वर्सेस बेली देखने को मिल सकता है, तो ये कुछ हो सकता है। सेकंड इनका पूछना है कि AEW में next W to AEW debut कब होगा? AEW में next W to AEW debut, अच्छा W to AEW debut कब होगा? तो WWE डेब्यू हो सकता है कि मे बी कोई और सुपरस्टार देखने को मिलेगा तो वो हो सकते हैं मे बी यार, मुझे नहीं लगता मतलब कोई अभी सुपरस्टार जाना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर लगता है कि कोई NXT का सुपरस्टार जाते हुए दिखाई दे सकता है। एंड मे बी हमें तमासो चियांपा भी देखने को मिल सकते हैं। एंड नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि what will be the stipulation for Roman versus Brock match. तो what will be the stipulation for the Roman versus Brock, भाई लास्ट मैन स्टैंडिंग है यार, और यही हमें देखने को मिलेगा और यही मैच काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। फोर्थ इनका पूछना है कि will Riddle be winning MITB?
तो मुझे लगता है कि यस ऑफकोर्स चांसेस है काफ़ी बढ़िया भाई, ट्रेनिंग की वीडियो देखने को मिली है तो हो सकता है कि ऐसा कुछ देखने को मिल जाए। फिफ्थ इनका पूछना है कि when will John Cena fight again, SummerSlam maybe. Six इनका पूछना है कि रॉक की बेटी का डेब्यू कब होगा, तो मुझे लगता है कि मे बी NXT 2.0 के अंदर जल्दी देखने को मिलेगा, हो सकता है एक दो महीने के अंदर। सेवन्थ इनका पूछना है कि क्या WWE सैमी को ब्लड लाइन में डालेगी, तो ऑफकोर्स अभी तो फिलहाल तो वो ब्लड लाइन के अंदर है और हो सकता है कि अब बाहर भी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। एट्थ इनका पूछना है कि who will take the title NXT title from Bron Breakker, तो मुझे लगता है कि वो सुपरस्टार मे बी सोलो सिकोआ हो सकते हैं। नाइन्थ इनका पूछना है कि who will become Miss MITB, तो मुझे लगता है कि मे बी हो सकता है कि शायद से हमें यहाँ पे देखने को मिले अलेक्सा ब्लिस या फिर बैकी लिंच। टेंथ इनका पूछना है कि when will Randy return, तो मुझे लगता है कि Randy Orton may be Survivor Series या फिर क्राउन ज्वेल के आसपास रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे। इलेवेंथ इनका पूछना है कि फ्यूचर प्लान्स फॉर वीर महान, मुझे लगता है कि रिलीज़ हो सकते हैं। प्लीज़ टेक माय क्वेश्चन, आपके क्वेश्चन मैंने ले लिए हैं। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ, तो ये कमेंट हमें KMA गेमिंग रूम का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि हैशटैग की मैंने hashtag Normie Wrestling first John Cena versus Theory अगर हुआ तो क्या ये यूएस टाइटल का मैच होगा? मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि टाइटल लॉस होते हुए दिखाई दे सकता है थियरी से, और मे बी बॉबी लैशली चैंपियन बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। And John Cena versus Theory title का बिना मैच देखने को मिलेगा, मतलब बिना टाइटल के देखने को मिलेगा, क्योंकि टाइटल का सेंस नहीं बनाता। अगर टाइटल का मैच देखने को मिल गया तो भाई चैंपियनशिप का रन देना पड़ेगा अगर JOHN CENA जीते, लेकिन अगर उनके पास चैंपियनशिप रह जाएगी तो हो सकता है कि हमें यहाँ पे सीधा क्लियरली देखने को मिल जाए कि JOHN CENA हारते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये हो सकता है कि WWE यहाँ पे टाइटल बॉबी लैशली को देते हुए दिखाई दे जाए। सेकंड इनका पूछना है कि क्या रोमन ने WWE टाइटल इसकी इज्जत बहुत ज़्यादा डाउन कर दी है, क्योंकि रोमन रॉ पे आता नहीं और वो WWE टाइटल को कम से कम प्रायोरिटी देता है। तो हो सकता है कि यस भाई, यस हो सकता है क्या है भाई, सही में डाउन हो चुकी है, तो हो सकता है कि हमें टाइटल चेंज होते हुए दिखाई दे जाए जल्दी की जल्दी। थर्ड इनका पूछना है कि आगे कोई जॉब करोगे कि हमेशा वाइट ही करोगे, love you my brother always. तो मैं सोचा हूँ कि हमेशा वाइट ही करूँ, इसको करियर ऑप्शन मैंने चुन रहा हूँ, तो देखते हैं भाई वैसे क्या होता है। तो परमानेंट तो वैसे कोई भी चीज़ नहीं रहती, लेकिन फिर भी मैं वाई को ही चूज़ करूँगा। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ, तो ये कमेंट हमें विशेष राज का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि is Alexa Bliss is the winner of this MITB ladder match. तो अगर ऐसा कुछ होगा तो भाई सबसे बढ़िया रहेगा भाई, मैं तो जरूर चाहूँगा अलेक्सा ब्लिस जीते या फिर बैकी लिंच, लेट्स सी वैसे क्या होता है। अलेक्सा ब्लिस भाई बढ़िया चॉइस है। नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है रेसल RIR का। तो इनका पूछना है कि hashtag Normie Wrestling hashtag Q N A. भाई फर्स्ट बहुत दिन से मेरा एक सवाल है, हर कंपनी के नेम 3 लेटर्स से क्यों होते हैं, like W W E, A W, R O H, T N A, triple A, M M A, U F C, N X T, एक्सेप्ट NJPW। तो ऑफकोर्स भाई यहाँ पे हम एक तरीके से कह सकते हैं कि बहुत बड़ा कोइंसिडेंस है कि हमें ये जो नाम देखने को मिल रहे हैं ये तीन अक्षरों में है। और अगर रेसलिंग वर्ल्ड की बात करें तो भाई तीन अक्षर में नाम काफ़ी बढ़िया लगते हैं। और NJPW की बात अलग है, क्योंकि अगर वो जापान प्रो रेसलिंग रखते तो JPW होती, लेकिन अगर NJPW तो न्यू जापान प्रो रेसलिंग रखा है तो इसलिए उनका NJPW हो जाता है, नहीं तो सबका ही तीन ही नाम आता। तो ऑफकोर्स यार तीन नाम वाले जो होते हैं वो काफ़ी बढ़िया अच्छा देखने को मिलता है। तो शो सो मतलब शो बढ़िया देखने को मिलता है, नाम भी काफ़ी बढ़िया होता है, तो ऑफकोर्स यहाँ पे सभी लोग ज़्यादा यही चॉइस करते हैं। सेकंड इनका पूछना है कि मतलब ये एक तरीके का कोइंसिडेंस है भाई। सेकंड इनका पूछना है आप WWE AEW TV पर देखते हो या फिर मोबाइल में देखते हो? मैं तो अपने कंप्यूटर पर देखता हूँ भाई, कंप्यूटर पर ही सारी चीज़ें मैं देखता हूँ। थर्ड इनका पूछना है कि आपके घर में वाईफाई है? यस ऑफकोर्स वाईफाई है। फोर्थ इनका पूछना है कि कभी बांग्लादेश आने का मन करता है? सो, जैसा कि आपको बता दूं कि मैं एक ऐसा बंदा हूं जो कि ज़्यादा घूमना पसंद करता हूं, मतलब बहुत ज़्यादा घूमना पसंद है और अलग अलग कंट्री में विजिट करना चाहता हूं, मैं देखना चाहता हूं। अगर कभी मौका मिलेगा तो भाई ऑफकोर्स यार क्यों नहीं, आना तो चाहूँगा मैं, हर जगह बहुत देश घूमना चाहता हूँ यार, मतलब मन तो है। तो ऑफकोर्स यार अगर कभी मौका मिलेगा तो ज़रूर मैं आना चाहूँगा। फिफ्थ इनका पूछना है कि your honest thought about Shane McMahon. भाई बढ़िया बंदा यार, बहुत बढ़िया बंदा है, इतने लंबे लंबे उसने जंप ले रखे हैं ना, मैं उनका फ़ैन हूँ उनके जंप का। तो ऑफकोर्स यार शेन मैकमैन काफ़ी बढ़िया बंदा है। और सिक्स्थ इनका पूछना है कि अभी तक यूट्यूब से कितना पैसा कमा चुके हो? सो, अगर एक सिंपल आंसर दूँ तो मुझे लगता है कि मैंने एक पीसी सेटअप जो हमें देखने को मिलता है पूरा सेटअप, वो भी आई फाइव वाला, इंटेल फाइव वाला, तो उतना मेरा पैसा हो चुका है जो कि यूट्यूब से मैंने कमाए हैं। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है Roman Reigns 72 का। तो इनका पूछना है कि पता नहीं आप मेरे सवाल पिक करोगे या नहीं। क्वेश्चन भाई, क्या कोडी रोड्स MITB में आ सकते हैं एंड क्या JOHN CENA का समर स्लैम में मैच होगा या नहीं होगा? तो ऑफकोर्स मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि समर स्लैम में मैच होगा, हमें JOHN CENA का देखने को मिलेगा, इसके चांसेस काफ़ी बढ़िया है। और Cody Rhodes money in the bank में तो भाई इसके चांसेस बिल्कुल भी नहीं है कि हमें Cody Rhodes money in the bank में देखने को मिलेंगे। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन कॉमेंट की तरफ। तो ये कॉमेंट हमें बाबू राव ओपी का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि QNA आपको क्या लगता है कि MITB कौन जीतेगा? सेथ रॉलिंस यार। सेकंड इनका पूछना है कि क्या as a seventh qualifier Cody Rhodes MITB में? सो मुझे लगता है कि मे बी JOHN CENA हो सकते हैं, कोडी रोड्स नहीं यार। मतलब उनका जैसा प्रोमो देखने को मिला था कि ऐसा लग रहा था कि हो सकता है ऐसा कुछ देखने को मिल जाए, लेकिन नहीं, पॉसिबिलिटीज बिल्कुल भी नहीं है। थर्ड इनका पूछना है कि एंड भाई JOHN CENA का मैच कब होगा एंड किसके साथ होगा? तो ऑस्टिन थियरी के साथ ही हो सकता है और हो सकता है कि समर स्लैम में देखने को मिले। And my dream match card Cody Rhodes versus John Cena, my dream match in WrestleMania 39। तो Cody Rhodes versus John Cena भाई ये काफ़ी बढ़िया मैच हो सकता है अगर हमें कभी देखने को मिला तो। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन कॉमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कॉमेंट हमें देखने को मिल रहा है मस्पी माही ऑफिशियल का। तो इनका पूछना है कि हैशटैग QNA, आपको क्या लगता है शेमस MITB जीत सकते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं, चांसेस काफ़ी कम है इस बार, क्योंकि बहुत ही टफ कॉम्पिटिटर है यहाँ पे। Okay so next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है सीनेशन फैन का। तो इनका पूछना है कि hashtag Q N A who will be the final participant of men's MITB ladder match. तो सीनेशन फैन भाई मुझे लगता है कि यहाँ पे JOHN CENA आ सकते हैं। Yes, John Cena. And next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है कोडी प्लेस का। तो इनका पूछना है कि हैशटैग क्यू एन ए क्या सेवन्थ क्वालिफायर का राउंड स्मैकडाउन में होगा? यस, इसकी पॉसिबिलिटीज़ है। डब्ल्यू ने अभी अनाउंस नहीं किया लेकिन यस हो सकता है। एंड सेकंड इनका पूछना है कि क्यू एन ए आपकी एज कितनी है? तो भाई मेरी एज अभी फिलहाल के टाइम पे ट्वेंटी है। एंड नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि फेवरेट इंस्टीड रोमन। तो फेवरेट इंस्टीड रोमन भाई मेरा द रॉक सबसे ज़्यादा फेवरेट है, Brock Lesnar एंड इसके बाद और भी बहुत सारे सुपरस्टार, लिस्ट काफ़ी लंबी है लेकिन द रॉक सबसे नंबर वन पे है Roman Reigns से भी। ओके तो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है एजेंट गेमिंग का, जिन्होंने मेन इवेंट किया है आज के क्यू एन ए का। वेलकम भाई एंड आपका स्वागत है मेन इवेंट में। तो इनका पूछना है कि फर्स्ट ब्रो आपकी जीएफ कौन है? <laughs> भाई नहीं है यार, नहीं है, लेकिन है यार के करके। सेकंड इनका पूछना है कि what is your favourite W player? W player यार क्या यार, क्या यार प्लेयर क्यों बोल दिया यार, वो प्लेयर नहीं है, वो क्रिकेटर्स नहीं है, वो रेसलर्स है, वो सुपरस्टार्स हैं यार, उनको सुपरस्टार बोला करो। तो ऑफकोर्स मेरे फेवरेट सुपरस्टार जो डब्ल्यू के हैं ऑल टाइम द रॉक हैं, करंटली Roman Reigns हैं और उसके बाद Brock Lesnar. थर्ड इनका पूछना है कि what is your real name? Real name मेरा भाई पंकज यादव है। ओके प्लीज़ प्लीज़ सर मेरा ये क्वेश्चन ले लो। तो भाई मैंने आपका क्वेश्चन ले लिया एंड थैंक यू भाई, आपने मेन इवेंट किया है। सो, आप सभी का क्या ओपिनियन है भाई? मैंने होप करता हूँ कि आप सभी का मैंने क्वेश्चन पिक कर लिया हो। अगर फिर भी छूट गया है ना भाई, I am sorry यार, दिल से सॉरी। ओके सो क्यू एन ए को यहीं पे एंड करते हैं। आपका अगर क्वेश्चन पिक नहीं हुआ तो भाई नेक्स्ट क्यू एन ए में जरूर पिक हो जाएगा। तब तक के लिए भाई वीडियो को लाइक डिसलाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो भाई वहाँ पे जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो ऑफकोर्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।